किसान भाईयों नमस्कार आप धान के फसल की तैयारी कर रहे होंगे कुछ किसान भाई धान की सीधी विजाई भी कर रहे हैं और इसके वारे मैंने पूशा समाचार के पिछले विशेश अंक में आपको जानकारी दी थी और इस वारता में मैं मुख्य रूप से आपको वताना चाहूँगा कि जो धान में एक पिछले वर समस्या आई थी फिजी वाईरस की जिसको हम सदर्न राइस ड्वार्फ स्ट्रीट वाईरस के नाम से जानते हैं और इसके वाईरस के चलते यह जो विशानू था इसके चलते धान की रुपाई के करीब 30-35 दिन बाद आपको खेत में कुछ पौधे छोटे दिखने लगे थे बिलकुल बौने पौधे दिखने लगे थे कि संख्या अलग-अलग किस्मों में पांच से ले करके 20 प्रतिसत तक पाई गई थी और सायदी कोई यसी किस्म थी जिसमें कि इनका प्रभाव देखने को नहीं मिला था कुछ में कम कुछ में ज्यादे अब चुकि हम अगली फसल के तैयारी कर रहे हैं तो किस प्रकार से या क्या विशेश ध्यान रख करके हम इस फिजी वायरस का नियंतरन कर सकते हैं उसके बारे में आपको मैं कुछ जानकारी देना चाहता हूँ यह विशान जैसा कि मैंने पहले कई वार बताया है एक पौधे से दूसरे पौधे में तेला या चेपा जिसको हम विशेश रूप से वाइट बैक्ट प्लांट हापर जो सफेद रंग का फुतका होता है पीट पर सफेद रंग के धब्बे पाय जाते हैं बाकि इसका भूर देता है अब चुकि खेत में इसको देखने में हमें मिला के करीब 25-30 दिन की फसल जब हुई तो इसका प्रकुप जादे दिखने को मिला इसका एक कारण यह हो सकता है कि यह जो संक्रमन आया था यह पौधसाला से भी आ सकता है जो यह सफेद रंग का तेला है वाइट बैक मिल जाता है कि वो एक सीजन से दूसरे सीजन में लगातार अपनी चंसंख्या को बनाए रखता है और जब बरसात होती है हवा चलती है तो उसके साथ यह उत्तर भारत में आ करके यहां पर भी अपना प्रफाल डालता है इसलिए जरूरी है कि जब हम पहुत साला की तैयारी कर रहे हैं नरसरी लगा रहे हैं तो उस समय इसका नियंतरन करें और इसके लिए आपको नरसरी लगाने के 10 से 15 दिन बाद जब अच्छी तरह से बढ़वार हो जाती उसको ध्यान रखिए और कहीं पहुत साला में अगर आपको तेला या चेपा का प्रकूब दिखता है तो आप 3-4 दवाएं हैं जो की तेला को नियंतरन के लिए प्रयोग मिलाई आती हैं उसमें टोकिन या ओसीन इसकी करीब 100 ग्राम मात्रा प्रती एकड परियाप्त होती है उसी तरह से पेक्सालोन दवा है इसकी 100 मिलिलिलिटर दवा एक एकर के लिए परियाप्त होती है और चे अगर आपको कहीं तेला या चेपा दिखता है तो इसका चिड़काव पहुत साला में जरूर करें ऐसा करेंगे तो फिर जो तेला है वो नहीं लगेगा और तेला जब नहीं लगेगा तो यह विशानु जो फिजी वाइरस है वो फैलेगा नहीं इस अंदर में मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि हमारे वैज्यानिकों ने यहाँ पर अध्यान किया और पाया कि जो दूब घास है सामा है सामा घास या मोथा घास है इसके उपर भी वाइट प्लैक प्लांट हापर जो है सर्वाइब करता है तो आपसे यह भी नरोद हैगा कि आप अपनी नरसरी के अगल वगल आज पास बिल्कुल सफाई रखें घरपतवार फ्री हो ताकि कोई इसको अल्टरनेटी होस्ट जो है न मिल सके तो मुझे उमीद है और विश्वास है कि आप इस बात का जरूर ध्यान रखेंगे और अपनी पौद की अच